बाहुमली फेल्म प्रभास इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म आदी पुनुश को लेकर चल्चा में बने हुए हैं हर किसी को इस फिल्म का बड़ी बेस सब्री से इंतजार है जब से इस फिल्म का टीजर रिलीज हुआ है तब से इसके जबदस चल्चे है हाल में इस फिल्म के नए पोस्टर रिलीज किये गयते और ये विदेश में होगा ऐसे में ये आदी पुरुष के लिए बहुत बड़ा मूव माना जा रहा है आदी पुरुष के कहानी भगवान राम पर अधारित है यही वज़े है कि इस फिल्म में रमायर्ट से जुड़े कई किलदार नजराने वाले हैं इस फिल्म की वर्ड प्रीमियर की तारीक की भी घोशना कर दी गई है आदिपुरुष की टीम ने गोशना की है कि इस फिल्म का प्रीमियर नियू यॉर्क के ट्रिबे का फिल्म फेस्टिवल में होगा प्रीमियर की जो तारीक है वो 13 जून रखी गई है ट्रिबे का फिल्म फेस्टिवल 7 से 8 जून तक चलेगा ये जायनकारी सांधने आने के बाद फैंस में इस फिल्म को लेकर एकसाइटमेंट दुगना होता जा रहा है क्योंकि इतने बड़े मंच पर किसे फिल्म का प्रीमियर होना अपने आप में बड़ी बात है ये पल भर भारतियों और फिल्मों से जुड़े कराकारों के लिए खास होगा जब भारतिय संस्कृती पर अधारित फिल्म का विश्पर पटल पर प्रीमियर होगा यही नई सम्मानित जूरी ने आदिपूरुष को इस फिल्म के वर्ड प्रीमियर के लिए चुना है इस बारे में ओम राउत कहती है कि आदिपूरुष एक फिल्म नहीं बलकि ये एक एमोशन है ये एक ऐसी कहानी है जो भारत की भावना के साथ जुड़ी हुई है जब मुझे पता चला कि आदिपूरुष को दुनिया के प्रतिष्टित फिल्म समारों में से एक के सम्मानित जूरी द्वारत चुना गया है तो मैं बहुत खुश हुआ मैं ट्रुबिका फेस्टिवल का ये प्रीमियर वास्तब में मेरे लिया और साथ ही पूरी टीम के लिए बहुत बड़ी बात है क्योंकि हमें वैश्विक स्तर पर एक ऐसी कहानी दिखाने का मौका मिला है और वर्ल्ड प्रीमियर के दोरान दर्शकों की प्रतिक्रिया देखने के लिए हम वास्तब में रोमांचिक और उत्साहित है वहीं आदिपूरुष को पहले इसी साल के शुरुआत यानी 12 जनवरी को सिनेमा घर में रिलीस किया जाना था लेकिन फिल्म के टीजर को फैंस की ओर से मिले नेगेटिव रिविउ और कुछ टेक्नोलोजी मुश्किलों के चलते फिल्म आदिपूरुष की रिलीस डेट को अब बतलकर 16 जून का दिया गया है इस फिल्म में साउथ सूपर स्टार प्रभास अली खान सनी सेंग कृति सैनन मुख्य भूमिका में नजर आने वाली है